Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 3 maths Arihant workbook का chapter 9 how many times का Part-2। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। इससे पहले मैंने आपको Part-1 बता दिया था, तो आज उससे आगे बताऊंगी। नंबर 5 है rewrite using the plus sign, one has been done for you. तो प्लस साइन का यूज़ करके आपको इसे फिर से लिखना है। नंबर 1 में है 3 मल्टीप्लाई 5 is 3 times 5 और 5 प्लस 5 प्लस 5। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर 3 मल्टीप्लाई 5 दिया हुआ है, यानी कि 3 टाइम्स 5। 5 को आपको कितने बार लिखना है? 3 बार लिखना है, 3 टाइम्स लिखना है। यहाँ पर आपको इस तरह से समझाया गया है। ठीक इसी तरीके से आपको दूसरा भी बनाना है। 5 मल्टीप्लाई 11 is 5 times 11, यानी कि 11 को कितने बार लिखना है? 5 बार। ठीक है, 5 टाइम्स, तो 1 2 3 4 5, 5 टाइम्स 11 को लिख देंगे इधर। ठीक है, उसके बाद है 6 मल्टीप्लाई 15 is 6 times 15। ठीक है, यानी कि 15 को कितने टाइम्स लिखना है? 6 टाइम्स। तो 15 प्लस 15 15 15 15। ठीक है, यानी कि आप इसे 6 टाइम्स लिख देंगे। इसी तरीके से जितने भी आपको इस तरह का आएगा तो उसे आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद है fill in the blanks, one has been done for you. इसे भी आपको बनाना है, एक तो दिया गया है जैसे 7 plus 7 plus 7 plus 7 is equal to 4 multiply 7। ठीक है, यानी कि फोर, अ, 7 कितने बार आया है? 1 2 3 4, 4 टाइम्स आया है, तो 4 यहाँ पर लिखेंगे और मल्टीप्लाई किससे करेंगे? इसे 7 से करेंगे, तो कितना आएगा? 28। इसी तरीके से दूसरा बनाएंगे, तो देखिए 4 प्लस 4 4 प्लस 4 प्लस 4, यानी कि 4 कितने बार आया है? 5 बार, तो यहाँ पर कितना आएगा? 5। ठीक है, पहले इसे काउंट कर लेंगे कि कितने टाइम्स आया है 4, तो 5 टाइम्स आया है, यहाँ पर 5 लिखेंगे और यहाँ पर 4 दिया हुआ है, यानी कि कितना होगा? 5 मल्टीप्लाई 4 is equal to 20। 3 कितने टाइम्स आया है? 6 times. 6 multiply 3 is equal to 18। 8 कितने टाइम्स आया है? 4 times. 4 multiply 8 is equal to 32। 15 कितने टाइम्स आया है? 3 टाइम्स, तो 15 3 मल्टीप्लाई 15 is equal to 45। ठीक है, इसके बाद है 17 कितने टाइम्स आया है? 5 टाइम्स, तो यहाँ पर 5 लिखेंगे और 5 को मल्टीप्लाई करेंगे हम 17 से। ठीक है, 17 से करेंगे तो कितना होगा? 5, 17 5 जा कितना होगा? 85। ठीक है, उसके बाद है 20 कितने टाइम्स आया है? 4 टाइम्स, तो 4 मल्टीप्लाई 20 is equal to कितना होगा? 80।
थर्टीन कितने टाइम्स है? थ्री टाइम्स, तो three multiply thirteen is equal to thirty nine. ठीक है, अब टू कितने टाइम्स आया है? एट टाइम्स, तो एट को मल्टीप्लाई कर देंगे हम टू से, तो कितना होगा? सिक्सटीन। वन कितने टाइम्स है? टेन टाइम्स, तो ten multiply one is equal to ten. ठीक है, इसी तरीके से आपको बना लेना है। वर्ड प्रॉब्लम्स है अब यहाँ पर। ठीक है, there are four plates on a table. एक टेबल पर फोर प्लेट्स रखे हुए हैं। Each plate has two bowls. हर एक प्लेट में टू बाउल्स हैं। ठीक है, प्लेट पर जैसे कि ये प्लेट है, ठीक है, और इस प्लेट पर टू बाउल्स इस तरह से रखा हुआ है। ठीक है, हर एक प्लेट पर फोर प्लेट है। ठीक है, how many bowls are there in total. अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि सारे को मिला के कितने बाउल्स होंगे। ठीक है, तो पहले हम निकालेंगे कि नंबर ऑफ प्लेट्स कितने हैं, फोर, और नंबर ऑफ बाउल्स कितने हैं, टू। ठीक है, हर एक प्लेट में कितने बाउल्स हैं, टू हैं। तो टोटल नंबर ऑफ बाउल्स कितने हो जाएंगे, फोर को हम मल्टीप्लाई कर देंगे टू से, यानी कि एट बाउल्स। टोटल कितने होंगे, एट बाउल्स। ठीक है, उसके बाद है a basket has five mangoes. एक बास्केट में फाइव मैंगोज हैं। How many mangoes are there in six such basket. अब इसी तरह से सिक्स बास्केट हैं तो कितने मैंगोज होंगे। ठीक है, number of mangoes in one basket. अब निकालेंगे कि वन बास्केट में कितने मैंगो हैं, फाइव। तो नंबर ऑफ बास्केट, बास्केट कितने हैं, सिक्स। यहाँ पर कहा जा रहा है कि सिक्स बास्केट में कितने मैंगोज होंगे, तो नंबर ऑफ बास्केट कितने हैं, सिक्स हैं। तो number of mangoes in six baskets, ठीक है, फाइव मल्टीप्लाई सिक्स। एक बास्केट में कितने मैंगो हैं, फाइव हैं, और हमें निकालना है कि सिक्स बास्केट में कितने मैंगोज होंगे। ठीक है, तो सिक्स को मल्टीप्लाई कर देंगे फाइव से, यानी कि थर्टी मैंगोज। ठीक है, टोटल थर्टी मैंगोज होंगे। There are four windows in a wall. देखिए एक वॉल में फोर विंडोज़ हैं। How many windows are there in five such walls. अब इसी तरह के फाइव वॉल्स हैं, अब उसमें कितने विंडोज़ होंगे। तो देखिए number of windows in a wall, कितने विंडोज़ हैं एक वॉल में, फोर हैं, तो यहाँ पर फोर लिखेंगे। नंबर ऑफ वॉल्स कितने हैं, फाइव। ठीक है, फाइव है। और टोटल नंबर ऑफ विंडोज़, अब टोटल नंबर ऑफ विंडोज़ निकालना है तो फाइव को मल्टीप्लाई कर देंगे फोर से, यानी कि ट्वेंटी विंडोज़, यानी कि फाइव वॉल अगर है तो उसमें कितने विंडोज़ होंगे, ट्वेंटी विंडोज़। ठीक है, इसके बाद है there are four Drawers in a cabinet. ठीक है, एक कैबिनेट में फोर ड्रॉवर्स हैं। ठीक है, there are nine shirts in each drawers. अब देखिए हर एक ड्रॉवर्स में क्या होते हैं कि नाइन शर्ट्स आते हैं। ठीक है, how many shirts are there in the cabinet. अब कैबिनेट में कितने शर्ट्स हैं? ठीक है, तो नंबर ऑफ ड्रॉवर्स कितने हैं? फोर। नंबर ऑफ शर्ट्स कितने हैं? नाइन। तो टोटल नंबर ऑफ शर्ट्स निकालना है तो नाइन को मल्टीप्लाई कर देंगे फोर से, यानी कि थर्टी सिक्स शर्ट्स। ठीक है, उसके बाद है there are seven eggs in a tray. एक ट्रे में सेवन एग्स हैं। ठीक है, how many eggs are there in six such trays. अब आपको यहाँ पर निकालना है कि इसी तरह के अगर सिक्स ट्रेज हैं उसमें कितने एग्स होंगे। ठीक है, number of eggs in a tray. अब एक ट्रे में कितने एग्स हैं? Seven. Number of trays, trays कितने हैं? Six. Total of total number of eggs निकालना है तो सेवन को मल्टीप्लाई कर देंगे सिक्स से, तो यानी कि फोर्टी टू एग्स हो जाएंगे। ठीक है, उसके बाद है Rimi bought six packets of bottles. Rimi ने सिक्स पैकेट्स खरीदा बॉटल्स का। ठीक है, each packets has four bottles. How many bottles did Rimi buy. अब देखिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि रिमी ने six bottles six packet bottle खरीदा। ठीक है, बॉटल का सिक्स पैकेट खरीदा और हर एक पैकेट में कितने बॉटल्स हैं? फोर बॉटल्स हैं। How many bottles did Rimi buy. अब रिमी ने कितने बॉटल्स खरीदे? ठीक है, तो देखिए number of packets bought by Rimi. अब रिमी के द्वारा कितने पैकेट खरीदे गए? तो सिक्स। ठीक है, उसने सिक्स पैकेट खरीदा। Number of bottles in each packet, हर एक पैकेट में कितने बॉटल्स हैं? फोर। ठीक है, number of bottles Rimi buy. अब कितने बॉटल्स खरीदे? तो सिक्स को मल्टीप्लाई कर देंगे फोर से, यानी कि ट्वेंटी फोर बॉटल्स रिमी ने खरीदा। ठीक है, इसी तरीके से इसे बना लेना है। उसके बाद है complete the circle by multiplying the number in the middle with the number at the centre. One has been done for you. तो यहाँ पर आपको मल्टीप्लाई करना है। जैसे कि यहाँ पर सेंटर में नंबर है, अब सेंटर में जो नंबर है उसे आपको मल्टीप्लाई करना है। तो देखिए जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सेंटर में एक नंबर है, ठीक है, थ्री नंबर है। अब थ्री को यहाँ पर मल्टीप्लाई किया गया है फाइव से, थ्री फाइव ज़ा कितना होगा? फिफ्टीन। अब इसी तरीके से थ्री को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा? ट्वेंटी फोर। थ्री को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी वन, थ्री को सिक्स से करेंगे तो एटीन, थ्री को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी सेवन। ठीक है, थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री। इसी तरीके से इसे कंप्लीट करना है। इसी तरीके से आपको दूसरा बनाना है।
तो यहाँ पर सेंटर में कौन सा नंबर है? टू। अब टू को मल्टीप्लाई करेंगे एट से, ठीक है, तो कितना होगा? सिक्सटीन। टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू थ्री ज़ा, टू थ्री ज़ा सिक्स, इसके बाद टू टू ज़ा फोर, टू नाइन ज़ा कितना हो जाएगा? एटीन, ठीक है। उसके बाद हम टू को फोर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी एट, टू को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन, ठीक है। इसी तरीके से ये वाला भी बनाना है। थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से तो नाइन, थ्री को फोर से करेंगे तो ट्वेल्व, थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री, थ्री को टू से करेंगे तो सिक्स, थ्री को नाइन से करेंगे तो ट्वेंटी सेवन और थ्री को हम फाइव से करेंगे तो फिफ्टीन, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो नंबर मिसिंग है, जैसे यहाँ पर नंबर नहीं दिया गया है, यहाँ पर फिफ्टीन दिया गया है, तो यहाँ आपको पता करना है कि यहाँ कौन सा नंबर आएगा। तो थ्री को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे जो फिफ्टीन आएगा, ठीक है। तो थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन आएगा, ठीक है। इसी तरीके से आपको बनाना है। ये वाला भी वैसे ही है। अब देखिए वन को मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स से तो सिक्स आएगा, ठीक है। वन को ट्वेंटी फोर से तो ट्वेंटी फोर, वन को फोर से तो फोर, वन को जिससे भी मल्टीप्लाई करेंगे तो उतना ही आएगा, ठीक है। वन को हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री ही आएगा, वन को ट्वेंटी वन से करेंगे तो ट्वेंटी वन, वन को वन से तो वन, ठीक है। इसी तरीके से आपको बना लेना है, ठीक है। उसके बाद है go to the maze and write each product to unlock the way to reach at box. अब यहाँ पर देखिए ये मेज़ दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर प्रोडक्ट भी दिया गया है। अब इसमें आपको अनलॉक करते हुए आपको आगे जाते जाना है, ठीक है, चलना है। जैसे यहाँ पर एक रास्ता बना हुआ है, उससे आपको इस तरह से क्रॉस करना है। पहले देखिए जैसे कि इंटर का है, इधर से दिया हुआ है, इंटर करेंगे, ठीक है, इंटर करेंगे। उसके बाद हम इधर से जाएंगे और यहाँ पर सिक्स मल्टीप्लाई फोर्टीन है तो कितना होगा? एटी फोर। फिर हम इधर से जाएंगे फोर मल्टीप्लाई सेवनटीन सिक्सटी एट, इधर से जाएंगे फाइव मल्टीप्लाई टू टेन होगा। फिर इधर से जाएंगे तो twelve multiply nine one hundred eight होगा। फिर यहाँ पर हम जाएंगे तो एट मल्टीप्लाई फाइव फोर्टीन होगा। इधर से जाएंगे सिक्सटी फोर, देखिए four multiply sixteen sixty four. फिर इधर से जाएंगे eight multiply twelve ninety six, ठीक है। उसके बाद फिर हम यहाँ से जाएंगे इस साइड से, ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा six multiply thirteen seventy eight. इधर से जाएंगे फिर thirteen multiply four fifty two, फिर इधर से five multiply five twenty five, फिर eleven multiply three thirty three, फिर इधर आएंगे थ्री मल्टीप्लाई ट्वेल्व तो थर्टी सिक्स, ठीक है। उसके बाद फिर थर्टी सिक्स से इधर बढ़ेंगे तो फोर मल्टीप्लाई फाइव ट्वेंटी, ठीक है, ट्वेंटी के बाद इधर एट इलेवन मल्टीप्लाई सिक्स तो सिक्सटी सिक्स, फिर इधर से चलेंगे इधर सेवन मल्टीप्लाई नाइन तो सिक्सटी थ्री, उसके बाद यहाँ से हम इधर आएंगे five multiply eight is equal to forty, फिर इधर से इधर आएंगे कितना होगा टू मल्टीप्लाई सेवन कितना होगा फोर्टीन, उसके बाद इधर आगे बढ़ेंगे सिक्स मल्टीप्लाई फाइव थर्टी, और उसके बाद हम इधर से आएंगे इधर fifteen multiply five seventy five, ठीक है। तो ये बॉक्स तक यहाँ पर लास्ट में पहुँचना है, ठीक है। तो ये वाला बॉक्स है, बॉक्स तक पहुँच गए। इसी तरीके से आपको बनाना है। उसके बाद है look at the diagrams and fill in the boxes, ठीक है, fill the boxes, one has been done for you. तो यहाँ पर देखिए जैसे कि यहाँ डायग्राम दिया गया है वन नंबर में, यहाँ पर डॉट वाला डायग्राम है, ठीक है। तो जैसे कि two multiply two, two dot है ना, डॉट दिया हुआ है, उसके बाद इसे टू से मल्टीप्लाई करेंगे, टू इधर डॉट है, टू इधर डॉट है, ठीक है। टू को मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो कितना होगा फोर, यानी कि टोटल कितने फोर डॉट्स हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर टू एक साइड में कितना है, टू डॉट है, तो one two three four five, five है, ये जो लाइन है ना फाइव दिया हुआ है, तो टू को हम मल्टीप्लाई कर देंगे फाइव से, यानी कि टेन। टोटल कितने डॉट्स हैं, टेन डॉट्स हैं, ठीक है। इसी तरीके से इसे भी बनाएंगे। तो देखिए कितना है, सिक्स मल्टीप्लाई टू, अब यहाँ पर एक साइड में कितना है, सिक्स है, तो सिक्स को मल्टीप्लाई कर देंगे हम कितना, टू से, दोनों साइड में कितना है, टू है, यानी कि दोनों मिला के, तो सिक्स को मल्टीप्लाई टू से करेंगे यानी कि ट्वेल्व। अब टू को मल्टीप्लाई कर देंगे फोर से, एक साइड में टू है तो कितना है ये टोटल फोर है, ये लाइन जो है तो फोर है, तो टू को मल्टीप्लाई फोर से करेंगे तो कितना आएगा एट, टोटल एट डॉट्स हैं। इसी तरीके से ये वाला देखिए, जैसे कि एक साइड में फाइव है, फाइव डॉट्स हैं, और कितना one two three, three line है, थ्री लाइन है, तो फाइव को मल्टीप्लाई थ्री से करेंगे तो कितना आएगा फिफ्टीन, ठीक है। तो आज हम इतना ही पढ़ेंगे, इतना ही आप रिवीजन कीजिए, आपका Part-2 भी कंप्लीट हो गया। इसके आपको नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इससे आगे बताऊंगी, तो इतना आप अच्छे से पढ़िए। और कैसा लगा मेरा पढ़ाना मुझे ज़रूर बताइए, अच्छा लगा हो तो NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.